इस वीडियो का टॉपिक है smallest four digit and largest three digit number. यानी हमने पढ़ना है कि स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर कौन सा है और लार्जेस्ट थ्री डिजिट नंबर कौन सा है। डिजिट क्या होता है ये समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये एक नंबर है 47, तो इसमें डिजिट से क्या मुराद है, यहाँ पे सेवन एक डिजिट है और फोर दूसरा डिजिट है। तो हम कहेंगे कि 47 में डिजिट्स की तादाद टू है, यानी ये एक टू डिजिट नंबर है, टू डिजिट नंबर। अब यहाँ आपके सामने एक स्टेयर केस है। अब मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे नंबर लिखती हूँ सिक्स। तो जैसे कि आपको पता है कि सिक्स के बाद अगला नंबर कौन सा होगा? सेवन होगा। और सेवन कैसे आता है? सेवन आता है जब हम सिक्स में वन प्लस करें तो। इसी तरह से सेवन के बाद अगला नंबर है एट, और एट कैसे आता है? एट आता है जब हम सेवन में वन प्लस करते हैं, यानी वन का इजाफा करते हैं, सेवन प्लस वन करते हैं तो एट आता है। और इसी तरह से अगर एट प्लस वन करें तो क्या आ जाएगा? नाइन आ जाएगा। नाइन, और नाइन कैसे आएगा? जब मैं एट में वन का इजाफा करूंगी, प्लस वन करूंगी तो नाइन आ जाएगा। और जब नाइन में प्लस वन करूंगी तो फिर क्या आ जाएगा? फिर आ जाएगा टेन। तो हम जानते हैं कि हर अगला नंबर पिछले नंबर से एक नंबर बड़ा होता है, यानी कैसे आता है अगला नंबर? जब पिछले नंबर में प्लस वन करें तो। अब अगर इन सारी बात को जहन में रखते हुए हम देखें तो अभी हमने देखा कि एट प्लस वन क्या आता है? एट प्लस वन होता है नाइन के इक्वल, यानी एट में वन प्लस करने से उससे अगला नंबर जो कि नाइन है वो आता है। और अब अगर हम नाइन प्लस वन करें तो क्या आता है? नाइन प्लस वन, तो इसका आंसर आता है टेन।
नाइन में वन प्लस किया तो टेन आ गया। अब अगर हम इन नंबर्स को देखें तो जो नंबर नाइन है, ये कितने, इसमें कितने डिजिट्स हैं? इसमें वन डिजिट है, यानी ये एक वन डिजिट नंबर है। लेकिन अगर हम नंबर टेन को देखें तो इसमें कितने डिजिट्स हैं? वन, टू। इसमें टू डिजिट्स हैं, यानी ये एक टू डिजिट नंबर है। तो जैसे कि हमने देखा कि एट से बड़ा वन डिजिट नंबर नाइन है और नाइन से बड़ा कोई वन डिजिट नंबर है? नहीं है। नाइन से बड़ा कोई भी वन डिजिट नंबर नहीं है। वो कैसे पता चला? क्योंकि नाइन में जब हमने वन प्लस किया तो उससे हमारे पास टेन आ गया जो कि टू डिजिट नंबर है। तो इससे हमें पता चला कि नाइन क्या है? लार्जेस्ट वन डिजिट नंबर है। यानी वन डिजिट नंबर्स में जो सबसे बड़ा नंबर है वो नाइन है। जबकि टेन क्या है? टेन को अगर हम देखें तो हम इस तरह से सोच सकते हैं कि नंबर टेन से कोई छोटा टू डिजिट नंबर है। टेन से छोटा नंबर तो नाइन है, जो कि वन डिजिट नंबर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो नंबर टेन है, इससे छोटा कोई भी टू डिजिट नंबर नहीं है। तो हम कह सकते हैं कि लार्जेस्ट वन डिजिट नंबर क्या है? Nine. Nine one digit number है जो कि लार्जेस्ट वन डिजिट है, यानी इससे बड़ा कोई भी वन डिजिट वाला नंबर नहीं है। इसी तरह से अगर हम देखें कि स्मॉलेस्ट टू डिजिट नंबर कौन सा है तो अभी हमने देखा कि ten smallest two digit number है तो हम यहाँ पे लिख देंगे टेन। अब हमने लार्जेस्ट थ्री डिजिट नंबर ढूंढना है तो इसलिए पहले कोई भी थ्री डिजिट नंबर लिख लेते हैं, जैसे फोर हंड्रेड सेवेंटी फाइव क्या है? एक थ्री डिजिट नंबर है, यानी इसमें डिजिट्स की तादाद थ्री है, वन टू थ्री। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि फोर हंड्रेड सेवेंटी फाइव से बड़ा कोई थ्री डिजिट नंबर लिखें तो वो कौन सा होगा? वैसे तो बहुत सारे नंबर्स हैं जो इससे बड़ा है, लेकिन मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे लिख देती हूँ nine hundred ninety. Nine hundred ninety एक थ्री डिजिट नंबर है जो कि फोर हंड्रेड सेवेंटी फाइव से बड़ा है। इसी तरह नाइन हंड्रेड नाइन्टी से बड़ा थ्री डिजिट नंबर अगर कोई लिखें तो 998 भी एक 3 डिजिट नंबर है जो कि 990 से बड़ा है। इसी तरह 990 से बड़ा 997 भी होगा, 996 भी होगा और 998 भी होगा। अब अगर मैं 998 में प्लस करती हूँ वन को, तो फिर ये किसके इक्वल होगा? ये इक्वल हो जाएगा 999 के। ये 999 के कैसे इक्वल आया? क्योंकि जब 998 में वन प्लस करेंगे तो आएगा 999। और अब अगर मैं 999 में प्लस करती हूँ वन को, तो फिर क्या आएगा? 999 प्लस वन, तो ये इक्वल आएगा 1000 के, 1000 के इक्वल आ जाएगा। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि जो 999 है वो बड़ा है 998 से, और ये इसमें कितने डिजिट्स हैं? 3 डिजिट्स हैं। तो इसी तरह से जब मैं 999 में वन प्लस करती हूँ तो उससे अगला नंबर या उससे बड़ा नंबर आता है जो कि है 1000, और इसमें कितने डिजिट्स हैं? 1 2 3 4, इसमें 4 डिजिट्स हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि 999 से बड़ा कोई भी 3 डिजिट नंबर नहीं है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं लार्जेस्ट 3 डिजिट नंबर, यानी सबसे बड़ा, लार्जेस्ट से मुराद सबसे बड़ा 3 डिजिट नंबर, और वो कौन सा है? 999। ये क्या है? लार्जेस्ट 3 डिजिट नंबर है। इसी तरह से अगर हम 1000 को देखें तो इसमें 4 डिजिट्स हैं। क्या 1000 से छोटा कोई 4 डिजिट नंबर है? 1000 से छोटा नंबर है 999, जो कि एक 3 डिजिट नंबर है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर है 1000। 1000 क्या है? स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर है। स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर से मुराद सबसे छोटा 4 डिजिट नंबर। इससे छोटा कोई भी नंबर ऐसा नहीं है जिसमें 4 डिजिट्स हों। तो आज की वीडियो में हमने पढ़ा smallest 4 digit and largest 3 digit numbers के बारे में।